नमस्कार, Crico देख रहे हैं आप। मेरा नाम raunak है और आज इस वीडियो को देखने वाला हर एक हिंदुस्तानी फैन गर्व महसूस करेगा, क्योंकि बात ही ऐसी है। साल 1999 और 2000 को इंडियन क्रिकेट का सबसे काला साल माना जाता है। जो जानते हैं उनको बताने की जरूरत नहीं है कि उस साल क्या हुआ था, और जो नहीं जानते वो अब जान जाएंगे कि उस साल भारतीय क्रिकेट मैच फिक्सिंग की चपेट में आ गया था। उस दौर को याद करते ही वर्ल्ड कप विजेता कप्तान कपिल देव की रोती हुई तस्वीर आंखों के सामने तैरने लगती है, जब उन पर भी फिक्सिंग का इल्जाम लगाया गया। कपिल देव को टीवी शो पर अपना पक्ष रखने के लिए बुलाया गया, जहां वो फिक्सिंग जैसे कलंक के छींटों को साफ करते करते रो पड़े। उस दौर में मनोज प्रभाकर, मोहम्मद अजहरुद्दीन, अजय जडेजा जैसे खिलाड़ियों पर फिक्सिंग के चार्ज लगाकर बोर्ड ने बैन लगाकर टीम से उन्हें बाहर कर दिया। वो भारतीय क्रिकेट जो युवा तेंदुलकर, गांगुली, द्रविड़, कुंबले के दम पर दुनिया में रफ्तार पकड़ रही थी, अब एक ही झटके में 10 साल पीछे चली गई। टीम के फैंस अब अपनी टीम पर से भरोसा खो बैठे थे, मगर सचिन, सौरव द्रविड़ जैसे खिलाड़ियों ने खुद पर यकीन नहीं खोया और फिर से भारतीय क्रिकेट को खड़ा करने में जुट गए। टीम इंडिया ने इस रीबिल्डिंग फेज में कई बड़ी जीत हासिल की और फैंस का भरोसा वापस से जीता। साल बदलते गए और टीम में खिलाड़ियों के चेहरे भी बदलते गए। 2008 में जब कुंबले और गांगुली ने क्रिकेट को अलविदा कहा तो धोनी ने कमान संभाली और अर्जुन की तरह अपनी नजर लक्ष्य पर टिकाए रखी, जो कि था टीम इंडिया को दुनिया की नंबर 1 टीम बनाना। धोनी की लीडरशिप में भारत ने 2 साल तक टेस्ट में बेस्ट बने रहने का कमाल किया और फिर आया किंग कोहली की कप्तानी का दौर, जब भारत लगातार 5 साल तक टेस्ट की नंबर 1 टीम रहा। तो इन 23 सालों में भारत ने टेस्ट क्रिकेट के कई यादगार मुकाबले खेले हैं और आज Crico पर हम उन्हीं में से 5 मैच को याद करेंगे जिसने टेस्ट क्रिकेट में दुनिया को यह बताया कि इंडिया से पंगा भारी पड़ेगा। और ये बात हम आज की वीडियो में इसलिए कर रहे हैं क्योंकि 1 मार्च यानी कल से शुरू हो जाएगा अगला मुकाबला, तीसरा वाला टेस्ट मैच। भारत अगर इसमें ऑस्ट्रेलिया को हरा देता है तो वो टेस्ट की नंबर 1 टीम बन जाएगी और साथ ही साथ वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के लिए क्वालिफाई भी कर जाएगी। तो साल 2000 से 2023 तक पेश है भारत की वो सबसे भयंकर 5 जीत जिसने बदल दी भारतीय क्रिकेट की तस्वीर। जीत नंबर 1 2001 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। सौरव गांगुली ने भारत की कप्तानी का भार उस समय संभाला जब कोई भारत की कप्तानी करने को इच्छुक नहीं था और भारतीय क्रिकेट मैच फिक्सिंग के साय से बाहर आने की बस कोशिश कर रहा था। उस समय 9 साल का एक्सपीरियंस रखे गांगुली के सामने सबसे बड़ी चुनौती थी ऑस्ट्रेलिया की मजबूत टीम। यकीन मानिए आज की ऑस्ट्रेलियाई टीम से कई गुना खतरनाक थी उस समय स्टीव वॉ की टीम। तीसरे बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के दौरान कोलकाता टेस्ट में टीम इंडिया को ऑस्ट्रेलिया ने बुरी तरह धोया और फॉलो ऑन तक दे दिया। लगा है कि सौरव गांगुली की कप्तानी का करियर इसी सीरीज में खत्म हो जाएगा, मगर तभी उठ खड़े हुए लक्ष्मण और द्रविड़। दोनों ने कोलकाता टेस्ट के चौथे दिन पूरे दिन बैटिंग की और मैच का रुख ऐसा मोड़ा कि भारत में टेस्ट क्रिकेट को पंख लग गए। भारत ने कोलकाता टेस्ट के पांचवें दिन ऑस्ट्रेलिया को ऑल आउट करके इस शताब्दी की सबसे बड़ी जीत अपने नाम कर डाली। बात करते हैं जीत नंबर 2 2007 में इंग्लैंड के खिलाफ। राहुल द्रविड़ की कप्तानी में भारत ने 2007 में इंग्लैंड के उन्हीं के घर में घुसकर हराया था। इंग्लैंड के उस दौरे पर भारत ने 3 टेस्ट मैचों की सीरीज में 2 टेस्ट ड्रॉ किए तो एक में जोरदार जीत हासिल की और जीत का गवाह बना इंग्लैंड का नॉटिंघम मैदान। भारत का बैटिंग लाइनअप उस मैच में जमकर चला और फिर गेंदबाजी में जहीर खान की आग उगलती गेंदों ने इंग्लैंड के चारों खाने चित करा दिए।
Man of the match Zaheer ने पहली पारी में चार विकेट झटके तो दूसरी में पांच विकेट निकाले। इंग्लैंड में भारत को यह जीत 21 साल बाद मिली और इस सीरीज में जहीर खान नाम का नायक उभर के आया, जो कि आगे चलकर भारत के लिए नंबर वन तेज गेंदबाज भी बने। आगे बढ़ते हैं, सन 2009 की बात करते हैं। धोनी की कप्तानी में भारत ने पहली बार टेस्ट क्रिकेट में बादशाहत का स्वाद चखा, जब आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में भारत नंबर वन टीम बनने के साथ साथ टेस्ट में इसका भी हकदार बना। उस मैच में हमने सहवाग के बल्ले से 293 बनते देखा और इंडिया को 726 रन बनाते देखा। धोनी की गजब कप्तानी भी देखी और भारत को एक पारी और 24 रनों से जीतते हुए भी देखा। इस मैच के बाद सचिन तेंदुलकर ने कहा कि मैं इस पल का इंतजार बरसों से कर रहा था। ये सिर्फ हम 11 खिलाड़ियों की जीत नहीं बल्कि पूरे देश की जीत है और टीम को इस मुकाम तक पहुंचाने में हमारे खिलाड़ियों के अलावा हमारे कोचिंग स्टाफ और पूर्व खिलाड़ियों का भी योगदान है। अगली जीत की बात करते हैं 18-19 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। 2018-19 में भारत ने विराट की कप्तानी में ऑस्ट्रेलिया को उन्हीं की सरजमी पर 2-1 से हराकर टेस्ट सीरीज जीती थी। इसके साथ ही कोहली एशिया में पहले ऐसे कप्तान बन गए थे जिन्होंने कंगारुओं को उन्हीं की धरती पर टेस्ट सीरीज में हराया। विराट की कप्तानी में भारत 42 महीनों तक लगातार टेस्ट की नंबर वन टीम बना रहा। ऐसे में विराट कोहली को टीम इंडिया का सबसे सफल टेस्ट कप्तान भी कहा गया। और अब बात करते हैं जीत नंबर पांच, साल 2020-21 ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। ऑस्ट्रेलिया दौरा 2020-21 वाला तो इंडियन फैंस मरते दम तक नहीं भूल पाएंगे। एक वक्त तो ऐसा माहौल बन गया कि दुनिया की number one test team team India की जनता खिल्ली उड़ाने लगी, क्योंकि एडिलेड टेस्ट में हुआ ही कुछ ऐसा। 36 पर team India all out. Series तो टीम इंडिया के हाथों से फिसलती दिख रही थी, ऊपर से बेइज्जती अलग, मगर ऊपर वाले का और टीम इंडिया का प्लान कुछ और था। भारत ने सीरीज में वापसी की, मेलबर्न और गाबा टेस्ट जीता और ऑस्ट्रेलिया के नंबर वन बनने के सपने को कहा, क्या कहा,
रुको जरा, सबर करो।
अब एक बार फिर भारत टेस्ट में नंबर वन टीम बनने की तरफ अपने कदम बढ़ाएगी जब कंगारुओं की सेना से हमारी टीम इंदौर में टकराएगी। ये टेस्ट मैच जीतकर न सिर्फ भारत टेस्ट रैंकिंग में नंबर वन के पायदान पर पहुंच जाएगा, बल्कि हम वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल के लिए भी क्वालिफाई कर जाएंगे। और यहां से शुरू होगा कप्तान हिटमैन का इरा, जिसका इंतजार रोहित फैंस बरसों से कर रहे हैं। तो कैसी लगी वीडियो और टीम इंडिया के लिए क्या कहना चाहते हैं, दोनों का जवाब कमेंट सेक्शन में बिंदास लिख देना और साथ में अपना नाम लिखना मत भूलिएगा। और ये बताइए वीडियो आप देख कहां से रहे हैं। ये रहा इंस्टा, ये रहा टेलीग्राम और ये हमारे चैनल का सब्सक्राइब वाला बटन जरूर दबाना। Thank you for watching. जल्दी मिलते हैं Crico पर। जय हिंद।